नमस्कार फ्रेंद्स, मैं हूँ इस्ट्रोलिजर अवास्तु कंसाल्टेंट रिधी बेहल Marriage, शादी, एक बहुत ही important decision होता है हम सबकी life का अब कब होगी ये शादी? What is the timing of marriage? आज का जो वीडियो है उसका यही topic है कि शादी का समय क्या है? किस समय शादी करें? कि married life जो है हमारी एक happy married life हो तो married life happy होगी की नहीं होगी? ये मैं आपसे अगले वीडियो में discuss करूँगी आज इस वीडियो में आपसे ये discuss करूँगी कि timing, कि शादी किस समय होगी? ये कैसे हम पत्री देखके या कुंडली देखके बता सकते हैं अब marriage देखिए एक तरह की partnership ही है तो seventh house को हम बहुत जादा importance देते हैं जब हम शादी की बात करते हैं इसके अलावा जो घर देखे जाते हैं वो होता है second house दूसरा घर, second house जो है उसको kutum बभाव कहा गया मतलब वो family का घर होता है, kutum means family तीसरा जो important घर है वो है 11th house 11th house जो है वो desires का, हमारी इच्छाओं का घर है और 11th house जो है वो growth का, बढ़ोतरी का भी घर है तो जब भी आपकी कुंडली में second house, seventh house और 11th house का connection बनेगा तब शादी का समय आएगा अब कैसे देखेंगे कि ये connection बन रहा है उससे पहले में आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि जब भी हम astrology में कोई भी prediction करते हैं तो जैसे कि astrology के principles कहते हैं कि देश, काल और पात्र देश याने की जगे, the place, काल याने की time, पात्र याने की person So you have to consider these three aspects कैसे, देखें, आज से 50 साल पहले या इवन 30 साल पहले भी शादियां जो है, उनकी age वो कम होती थी Girls के case में 18 से 20 साल की age में शादियां हो जाती थी लड़कों के case में भी 24-25 जो है, बहुत लेट माना जाता था, शादियां हो जाती थी पर अब जो है, समय बदल गया है अब लड़के लड़की की age में कोई difference नहीं है ये नहीं कि लड़की है तो जल्दी शादी होगी, लड़का है तो लेट होगी शादी की age भी समय के साथ बदल रही है और पहले अगर हम जाएं तो child marriages हुआ करती है तो जब भी कोई भी astrological prediction करनी होती है चाहे वो marriage related हो या किसी और भी field से related हो तो हमें time किस समय में हम रह रहे हैं वो बहुत important है किस देश में हम, किस जगे पे हम रह रहे हैं और कौन person concern क्या है वो सब देख कि हमें prediction देनी होती है तो जो ही मैं timing of marriage कह रही हूँ देखे, combination तो शादी का हो सकता है कि आपके 10 साल की age में भी बन रहा हो हो सकता है आपके later age में भी बन रहा हो पर हमें age, marriageable age को भी ध्यान में रखके prediction करनी होती है तो जैसे मैंने का second house जो की family का house है seventh house जो की marriage का house है ये तीनों का जब combination active होगा तब शादी का योग जो है strong हो जाते है अब ये combination कब active होगा ये कैसे देखेंगे देखें एक तो होती है आपके लगन कुंडली लगन कुंडली में जो आपकी planetary position है वो उस समय की है जिस समय आप पैदा हुए थे माली जी आप 1981 आप 5 फरवरी 1981 का आपका बर्थ है तो उस समय की जो ग्रह दशा थी वो आपकी कुंडली है वो आपकी कुंडली में planetary position जो है वो बताते हैं जी आपकी कुंडली है उसका impact आप पे lifelong रहेगा पर कैसे कैसे event होंगे पैदा तो आप 81 में होए पर शादी आपकी सन 2000 में होगी तो 2000 में ही क्यों होगी ये कैसे देखते हैं इसके लिए दो चीजे हैं जो हम कंसिडर करते हैं पहली चीज होती है दशा दशा जो है वो बहुत important role play करती है हर planet की एक time frame की दशा होती है जैसे की और ये fixed होती है जैसे की Jupiter की जो दशा होती है वो 16 साल की होती है Mercury की जो है वो 19 साल की होती है तो ऐसे जो है दशा frame जो है वो fixed होता है दूसरी चीज आती है वो आती है transit याने की गोचल अब जिस समय आप पैदा होए थे उस time की planetary position जो थी वो आपकी कुणली बन गई पर planet वहीं तो still नहीं हो गए न planets keep moving उनका movement होता है तो जो transit होता है वो होता है movement of planets तो जब भी हम कोई event देखते हैं कि जी job कब लगेगी या शादी कब होगी या बचा कब होगा तो उसके लिए हम transit मतलब आज की जो planetary position है वो consideration में लेते हैं तो जब हम शादी की भी बात कर रहे हैं तो हमने जैसे मैंने कहा कि second house, seventh house और 11th house activate होंगे तो कैसे activate होंगे पहली चीज दशा में कि या तो उनकी महादशा होगी या अंतरदशा होगी या प्रतंतरदशा होगी पहली चीज दूसरी transit में इन तीनो घरों का connection होना बहुत जरूरी है उसके अलावा जो हम और houses जो consider करते हैं वो है लगन लगन जो है आपका जो first house है वो आपका self है आपकी body है तो शादी किस की हो रही है शादी आपकी हो रही है आपकी लगन की हो रही है तो लगन का role भी आजाता है fifth house जो है वो बहुत important है वो जो है fifth house को हम जो बच्चे बच्चों से link करते हैं तो हमारे country में it is legal to have children after marriage तो इसलिए fifth house को हम देखने हैं कि fifth house की भी दशा का कई बारी connection जब बन रहा होता है तो शादी हो जाया करती है तो ऐसे जो है हम ये सारे घरों को link करके देखते हैं कि शादी का period कम आ रहा है इसके अलावा जो ग्रह होते हैं शादी का जो शादी से related जो ग्रह होते हैं वो हैं शुक्र और जुपिटर एक male horoscope में जुपिटर गुरू जो है वो husband के बारे में बताता है वैसे इन दोनों की स्तिती जुपिटर और वीनस की हम दोनों कुणलियों में देखते हैं लड़के की होचाए लड़की की की शादी कब होगी तो इन दोनों का भी role important हो जाता है अगेन दशा में और transit में कि आपकी जुपिटर की दशा चल रही है आपके वीनस की दशा या अंतर दशा या प्रतिंतर दशा आ रही है तब जो है शादी के chances बहुत strong हो जाते हैं उसके अलावा 7th house जैसा मैंने कहा जो की partnership और marriage का खर है तो 7th house की दशा कम हो जाता है उसके अलावा अगर मान लीजे आपके 7th house से Saturn का connection बन रहा है शनी का connection बन रहा है तो it will be a late marriage तो आपकी शादी होगी तो सही पर वो late होगी अब मान लीजे 7th house में शुक्र बैठा है और उच्चिकाओं के बैठा है तो in that case शादी के chances जो है जल्दी होगी मैंदर शादी जो है वो जल्दी होगी 5th house जो कि मैंने कहा था बच्चों का घर है 5th house जो है वो romance का भी घर है तो यदि आपका 5th house का connection 7th house से बन रहा है तो it will be a marriage of choice जिसको हम love marriage भी कहते हैं तो आपकी शादी जो है वो आपकी मर्जी से होगी इसके अलावा नवांश कुंडली जो की especially marriage के लिए देखी जाती है married life के लिए देखी जाती है हमारा married partner कैसा होगा family कैसी होगी जिसमें हमारी marriage होगी इन सब से related जो भी questions होते हैं जो भी queries होती हैं वो सब जो है हम D9 याने की नवांश कुंडली से देख के बताते हैं तो देखे जो astrological classical किताबे हैं उनमें तो बहुत सारे combinations दिये में हैं to check की marriage कब होगी और कैसी होगी कितनी successful होगी आज मैंने कोशिश ये करी है कि मैं आपको simple तरह से simple combinations से ये बताने की कोशिश करूं कि हम किस तहे से देखते हैं की married life की marriage कब होगी So I hope you like this video और आप लोगों ने बहुत demand करी है marriage ही related और भी topics के उपर video बनाने के लिए जिसमें गुण मिलान भी एक topic है और जैसा मैंने का married life का success होना भी एक topic है तो very soon I'll be coming up with topics like this Do give me your feedback and please take care of yourself. Namaskar